आइए दोस्तों जेन जी जनरेशन के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले ये जो जेड है उसको जी प्रोनाउंस किया जाता है। जनरेशन जेड को जेन जी बोला जाता है। जो जी वर्ड है वही मतलब बहुत सारे जो दूसरे कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जेड को जी पढ़ते हैं। जो इनका बर्थ ईयर होता है वो आफ्टर 1996 है, ठीक है। तो अगर आप 1996 के बाद पैदा हुए हो तो आप जेन जी जनरेशन में आते हो। आपका जो ग्रेजुएशन है या फिर अगर आप बोले हाई स्कूल कब पास करोगे तो 2019 तक अगर आपने हाई स्कूल पास कर लिया होगा, है ना। मेरा जो पास आउट हुआ था मैं क्लास टेंथ, वो 2019 में ही हुआ था, ठीक है। उसके बाद एथनिसिटी में देखोगे तो 50% जो जेनजी होते हैं वो नॉन वाइट होते हैं, मतलब एकदम प्योर रेस के नहीं बल्कि कुछ थोड़ा बहुत वेरिएशन होता है। देखो मेरे साथ ऐसा नहीं है, अगर मैं अपना एग्जांपल ले लूँ, मैं प्योर ब्राह्मणिकल रेस का हूँ तो मेरा ये अलग से 50% में आऊँगा मैं। <laughs> चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट जॉब, इनकी फर्स्ट जॉब होती है। फिर इन पे कॉन्फिडेंस क्या होता है, कॉन्फिडेंस के बारे में देख सकते हो, 52% are non confident, 52% लोग नॉन कॉन्फिडेंट होते हैं। फर्स्ट जॉब के बारे में भी पढ़ सकते हो, 54% believe in their first job will come through the digital या फिर सोशल कनेक्शंस। उसके बाद टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, टेक्नोलॉजी में 100% क्या है, first 100% digital reliable generation, मतलब ये लोग टेक्नोलॉजी पे बहुत ज़्यादा रिलाई करते हैं। तो दोस्तों ये था जेन जी जनरेशन के बारे में, आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।